कराची, लहोर, इस्लामबाद, हाइडराबाद, राहीम यार्कान, मल्ताग, अबटाबाद, गुज्राट, जेलाग, अक्रास पाकिस्तान, देस इस एफेम उन हाइडराबाद अस्लाम अलेकुम पाकिस्तान मार्टन डाओ, पाकिस्तान की छटी बड़ी तवासाज कमपनी है, जो के दहाईउं से कारपुरिट समाजी जमेदारिया निभाने में आहम किरदार अदा कर रही है कमपनी के तरजिहात में तीन बुनियादी जीज़े हैं, तालीम, सहत, माहूलियात कोविड नाइनटीन अक्डामाद मार्टन डाओ के मुलाजमीन उसका कीमती अससा है मार्टन डाओ, हर काम उनकी हिफाज़त और खुशाहली को मदे नज़र रखते हुए करती है मार्टन डाओ अपने पैदावारी शुबे में एक दिन की रुकावट भी बरताश नहीं कर सकती क्यूंके हमारे मरीजों, हस्पातालों और डॉक्टरों को जिन्दगी बचाने वाली दवाओं की मुसलसल सप्लाई की जरूरत है मार्टन डाओ ने मंदर जील अग्दमाद करोना के हवाले से किये हैं हस्पातालों में पी-पी-ई कीड्स की तक्सी मार्टन डाओ के फैस्बुक पेच पर आगाही प्रोग्याम्स करोना के मुदू पर वेप इजलाज यह प्रग्याम मार्टन डाओ के तावन से पेच किया जा रहा है FM 100.6 है हैदराबाद की लाइव स्टूडियो से मैं आपके साथ मौझूद आपका अपना प्रेजेंटर आरजी राशिद शाह हमरे साथ मौझूद रहेंगे आज डॉक्टर जिन से अन दे कॉल बहुत सारे सवालात किये जाएंगे कोरोना वाइरस के हवाले से डॉक्टर मौझद अस्लम रिंद साथ जो के असिस्टन प्रोफेसर लियाकत यूनिवरस्टी लियाकत यूनिवरस्टी साथ मेडिकल और हेल्थ साथ जामसुर। डॉक्टर शाब को कॉल पिलेंगे और कोरोना वाइरस के हवाले से अहम सवालात करेंगे तो यकिनन हम लाइव कॉल पिलेंगे डॉक्टर मौझद अस्लम रिंद साथ असिस्टन प्रोफेसर लियाकत यूनिवरस्टी आफ मेडिकल और हेल्थ सांस जामसुर। MBBS FCPS MRCP UK जिन से धेरो धेर सवालात करेंगे कॉरोना वाइरस के हवाले से और आप भी इस प्रोग्राम को गौर से सुनिएगा ताके इस मौझी मर्ज से आप भी छुटकारा पा सकें अपनी फैमिली को बचा सकें क्योंकि ये एक ऐसा मर्ज है क्योंकि इस में सिर्फ अपनी जान नहीं सबसे पहले आपकी फैमिली की जान है क्योंकि ये एक से दूसरे में ट्रांसफर होने वाला मर्ज है तो डॉक्टर साब से सवाल करेंगे असलाम अलेकूम अल्ला के ऐसान ठीक ठाक आप सुनाएं सबसे पहले तो आपको वैलकम कहते हैं अफम हनुट पॉइंट सिक्स के इस प्लेटफॉर्म पे और उसके लावा हम आपको ये भी कहेंगे कि बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने अपना कीमती वक्त निकाला इस्पैशली लोगों के आगाही के लिए ताके लोग अपनी जान बचा सके सर और बदकिसमती की बात है कि हम बहुत दूर से बात कर रहे हैं इसी शहर में होते हुए भी दूर से बात कर रहे हैं क्योंकि इस ही मुजी मर्स की वज़ा से वरना साथ वैट के इस प्रोग्याम को नेशर किया जा सकता था पर सर फिर भी आपका बहुत दो शुक्रिया कि आपना पना कीमती वक्त दिया है सर सबसे पहले नौवल वाइरस और या इन्फेक्शन ज्यादा बीमारी ज्यादा बीमारी क्या होती है यह एक ज्यादीम है जिसको स्पी ओविएटी नाइचन नाइचन बोलते हैं अगार भी यह सब्से टेले जो यह वाइरस का यह जिसमता वाइरस है जी जी ऑ और इसका नाम जो है, वो बोलते हैं क्योंगे इस यो शेकल जो है वह एक अमप्रेला टाइब वगती है उपर जो है अमप्रेला जे से लगयो कर जो है लागयो थे हैं सिसकी हो जाते हैं शेकल जो है वो चुर्वान की सबसूस होता है थे ले सो के अभ conditioner鍋 है यह जराफील सबस्य पना गिया था वो वहांड शाइना में इत्वफर 2019 में अपर सनाम 19 रखा गिया था वाद पर जो है बहुत हाला तराब हो गया और बहुत हारे लोग तराब ही लगे बिलकुल जो है यह सबस्य तेले वहां पर आया था अचसर यह को नवाइरस आखिर है क्या आठाब होतसे हैं अगरेजन है के वाइरस स्पृते हैं और पंदाइब और यह वाईरस वौ जरातीन है जो जल्डी में वहां गारखेंवेजि वॉर्श्टे है कोई बात नहीं कोई बात नहीं सिर्ट कोविड नाइटीन क्या है सर मैं भी चाहता हूं थोड़ा आप सिंधी में भी बताएं क्योंके काफी सारे लोग सिंधी में भी होंगे उन तक भी आपके आवाज पहुँचे कुछ लोगों को सिंधी नहीं भी आती हैं आप मिक्स भी बोल सकते हैं सिंधी में भी बोल सकते हैं उर्दू में भी बोल सकते हैं मिक्सिंग में बोल सकते हैं सब्सक्राइब अधियों से मोगता है। अच्छा सर इस बीमारी की अलामात क्या है अच्छा अगर उर्दू में ये आप सही से बोल सकते हैं इस सवाल पे तो बिलकुल बोल सकते हैं अच्छा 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 बिलकुल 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 बिलकु कि रूमते शाहरे होंते हैं कि उसकाणा होते हैं, कि इसे गल्य वारिशतude सब्धिरता भर जितनि है जसें गले हैं झसम में जरब हो गाना अग्रित क्वार मना ज्वार्ज में धर्जार्ज मौतं दॉौшееत है thing सब्सक्राइब चाहए या बखाना हो जयता है कोई तो हर कोई डर रहा है मतलब ज्यादा से ज्यादा डिप्रेशन में चला गया है हर इंसान डिप्रेशन में चला गया है कि कहीं रशित मैं बिल्कुल मैं समय सकता हूँ क्योंकि बहुत सारे लोगों में जो है अपना अपोफ फिरास चला हुआ तो सर हर नजला खासी और वाइरस की जो खासी है इसमें कोई फरक है मतलब कोई ऐसी चीज जिसे पता चले कि हाँ इस ही में वाइरस हो सकता है कोई ऐसी खासी है फिस कोई खास परक नहीं है लेकिन आधे नहीं बता सकते के सको को परोना है या नहीं है लेकिन कुछ चीजे हैं जिसे अगर पता लगजाता है यह पासिबिली हो सकता है जैसे के बढ़े को कोरो ना हो जैसे के जैसे के कोई बंदा बाहर पे आया है लंडें से आया है उनिटेरिक आउट आफ कंट्री से कहीं से भी आउट आफ कंट्री से कहीं से भी क्रेविन की हिस्ट्री हो इरान से आया है अफदानिस्टान के आया हो साओधिया से आया हो पारें कहीं से भी क्रेविल के इसकी है और उसके बाद जो है ग्रेविल के बाद जो है उसके पास्टेशन को तिंसम्स जायर होते हैं और इसके को प परोना है अचा सर कुछ दिन पहले तो मुझे टाइफाइड हो गया था मैं खुद परिशन हो गया था मुझे खासी हो गया जुकाम हो गया मैं खुद डिप्रेशन में चला गया है मैंने का ला खेर करे मुझे अपनी फिकर नहीं है फैमली की बहुत जादा फिकर है क्योंकि ट्रांसफर होने वाली बीमारी है किसी में एक में तो रह नहीं सकती तो इसलिए मैंने भी खुद अपने चेक अप बहुत करवाए तो काफी सारे लोग ऐसे चुप भी जाते हैं तो उनसे भी सार गुदारिश करें कि महरबानी करके ट्रेस्ट करवाएं आप अपनी जिंद बिलकुल सब्सक्राइब करते हैं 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 बिलकुल सब्सक्राइब करते कि आपका पंदा आपके करीब नहीं हो 5-6 फासले पे हो ठीक है और इसके इलाबा आप अपने आपको आइसोलेट करें ज्याज़ा गेजरिंग में नहीं जाएंग अपने कमरे तत मैदूद रहें अपने कमरे तत मादूद रहें और खुदानकासा अगर किसी में अलामात है नंजले जुकाम के या इसा कोई संदा जिसमें कोरोना वाइरस रिष्टेदार है करीब दोप रहें तो उसको इस ăn एक चोटी सी बात कहना चाहूंगा कि यकिक से मलाकात हुई तो इनको भी नजला खासी और जुकाम था तो मेरी नसे मुलाकात दोनुमें का है कि डॉक्टर्स कहते हैं कि जिसकी बाहर डuction हो तो उसी को हो सकता है तो मैंने का नहीं ये भी नहीं हो सकता है कि आपने किसी से मिले हो अनजाने में किसी से पैसे लिए हैं उस पैसे में भी हो सकता है किसी का दरवादा खुला उस दरवाजे में भी उसके वाइरस के जरासीम हो सकते हैं तो ये नहीं है, कमसकम खुद का ख्याल ये भी ना सोचें कि मुझे नजला जुका में तो मुझे वाइरस नहीं हो सकता, तो कमसकम इतना ख्याल भी रखा जाए कि ठीक है, जब तक आपको नजला खासी खतम नहीं होती तो आप अपने रूम तक ही मैदूद रहें. माशालला, बिल्कुल, बिल्कुल. सर, हम सब उन्हें एप्रिशेट करते हैं, हुकमत पाकिस्तान को एप्रिशेट करते हैं. सर, सबसे पहले इसमें हुकूमत जी, जी, जी. सर, जोको सबसे पहले जो कहते हैं ना कि हमें आगे बढ़ना है, तो आगे तब ही बढ़ सकते हैं, जब सबसे पहले अवाम उसके ओपर गोर और फिकर करें, अवाम उनके अमल्स पे जाए. ये नहीं कि अगर गौर्मेंट सिंध या वफाक गौर्मेंट कहती है कि भाई आप अपने घरों तक मैदूद रहें, तो ये कोई कर्फियू अगरा भी नहीं है, ये लागडाउन सिर्फ हमारी सैफटी के लिए है, तो बरा महरबानी, बिलावजा जो लोग बाहर बैठते ह उनसे गुजारिश है कि पहले तो हम कहते थे कि हम आपने माबाब को टाइम नहीं दे पाते हैं, आज जब आला ने आपको मुका दिया, अपने माबाब को टाइम दें, घर में उनके साथ बैठें, सर बाराल, सर इस इन्फेक्शन की अलामात वायरिस के मुन्तकली के बाद क इन्फेक्शन पीरिर का मतलब यह है कि जब जरासीम जतन में दाखिल होता है, और जब तक्शिपेशन को सत्तिक हो हो, तो हम इन्फेक्शन पोलते हैं, यूजली अभूमन यह जो है, यह 14 दिन है, 14 से लेकर 15 दिन है, तो इस दोरान जो है, अभूमन बहुत आरे लोगों मे सर कॉल पे ही रहिएगा, मार्टन डाउ पाकिस्तान की छटी बड़ी दवासाज कमपनी है, जो के दहाईयों से कारपुरिट समाजी जमेदारिया निभाने में अहम किरदार अदा कर रही है, कमपनी के तरजिहात में तीन बन्यादी जीज़े हैं, तालीम, सहत, महोलियात, कोविड नाइनटीन अगडमाद मार्टन डाउ के मुलाजमीन उसका कीमती अससा है, मार्टन डाउ हर काम उनकी हिफाज़त और खुशाहली को मदे नज़र रखते हुए करती है, मार्टन उने मंदर जील अग्दमाद कोरोना के हवाले से किये हैं, असमतालों में पी-पी-ई-कीड्स की तक्सी मार्टन डाउ के फैस बुक पेज़ पर आगाही प्रोग्याम्स कोरोना के मुज़ू पर वेप इजलाज और हमारे साथ मौजूद हैं डाक्टर मौमद असलम रिन साब जिन से ठेरो ठेर सवालात कर रहे हैं और ये सवालात ये नहीं कि सिर्फ हम अपने आप तक मैदूद रख रहे हैं आप तक पहुंचाने का असल मक्सद यही है कि आपको पता चले कि ये वाइरिस आखिर है क्या ये मुजी मर्ज आखिर है क्या इससे बचा कैसे जा सकता है और अपनी भी जिन्दगी और अपने प्यारों की जिन्दगी कैसे बचा सकते हैं डॉक्तर साब क्या नॉवल वाइरस का कोई इलाज है सर कोशिशे जारी है कोशिशे जारी है बहुत सारी रिसर्च हो रही है और जो है अपना बहुत सारा उसके काम हो रहा है कि जब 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 कोई इससन निकाला जाए अचा मैंने ठ्रेक्टिकली जो है जिसे कुछ पुछ प्रॉट कूछ बुच पैसे जा से कौटेट किया कुछ पैसे लिए पुछ फुच पैसे बहुत सारे पैसे और धुछ तरेगल की इसजिती जब जैसे फे पैसे जिजब आपने आपको सब्सूलेटर कर हुमें कल तो प तो एजोमेक्स मैं अपने प्रेक्टिकली अगर हिसाफ से देखू अपना तजर्बा मुझे लग रहा है कि एजोमेक्स प्लेट जो है वो इसमें एफेक्टिव है लेकिन अभी तक कोई अथेंटिक रिशर्च नहीं है अचा सर मुझे एक बात जो है इसमें प्रेक्टिक रिशर्च मुझे अचा सर मुझे एक बात जो है ना दो तीन दिन से बहुत तंग कर रही है और मैं चाहता हूँ कि वो सवाल मैं आप से करूँ ये सवाल है भी नहीं अगर फिर भी मैं अपनी और से ये सवाल करना चाहूँ क्योंकि बहुत सारे लोगों के जहनों में ये सवाल आ चुका है सवाल ये है कि क्या हर साल मतलब हर साल ये बीमारी आ सकती है या ये हमेशा के लिए पाकिसान से जा सकती है पूरी दुन्या से जा सकती है देखें जब इसका अगर कोई वैक्टीन आ गया कोई वैक्टीन निकल गया ने बौहत तरह लोगों को वेक्षिनेक तर्टिया है तो यह मुकमिल दोर बेजा सकती है इसका कोई इसका कोई इलाज निकल कि आया कि यह जो फिर दो जो जिसको कोरोना वाइरस है उनको टीच कर रहे हैं तो बाती लोगों को तो लगेगा नहीं पतम हो सकता है बिल्कुल होगा तो कोरोना वाइरस गायब हो जाएगा आप तो तो आसर आएगा है या नहीं है तो अच्छा सर कोरोना वाइरस लोगों तक फैलने फैलता कैसे इसकी पुझाद क्या है कि एक से दूसरे में ट्रांसफर होना मतलब वो कौन से काम है जिन से ये ट्रांसफर होता है जिए एक तो मैंने आपको बताया कि सोशल डिप्संस देंगा जब हम नहीं करते हैं एक बंदा जिसको कोरोना वाइरस है और हमने उसके करीब उसके मूँ के करीब बात किया या उसके हाथ मिलाया जो हाथ उसका संट्मिनेटेर है मतलब उसमें जरातीम लगा हुआ है वो आद से जो पोरोना वाइरस जो थैलता है वो है के जरी हम जो है अपना आफ चार पांच पंडे बेख्व अए पास में तो शचल डिप्संस गल्संस नहीं है परेज सेंगी जो है हाथ जो है टवर नहीं गर गांटेरए नहीं है नहीं तो रहते उसमें हैं और जो पंचा जो क्या कोरोना वायरस हवा से मुंतकिल हो सकता है हवा के दूश पे यहां से वहां जाना हवा से मुंतकिल होगे दूसरे जगह एक किलो मेटर तक जाएगी है तो अगर वह तंदा करीब है जुसको पोरोना वायरस है और उसने खांका तो पिर जायर है इसना तो हवा है अगर आपके दो सीट मुतासले पर बज़ा हो आए एक दी आता से मुतासले पर उए तो जायर होगे वो जो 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 नजर्ला हो रहा है उसको तुकाम हो जसकी तो उसना चीक ल逃ग है तो उसनलमे अजसर किन अफराद को कुरोना वाइरस ज्यादा असर कर सकता है हाई रिस्क पर कौन से लोग जा सकते हैं अजसर किन अफराद के लोग जाती ले रहे हैं जिसको अम्मिनोस प्रेशन दवाई बोलते हैं इसकी दवाई जो गोग जाती है तो जिसको कोई बीमारी तेले से है और सम्जोर है खाना पीना फुस्टा अच्छा नहीं है तो इसे बंदे में जरातिम लगने के शांस तर्थ जादा होते है विश्ट जो बंदा हैल्पी है जो पर गिमारी मेरी में है और डेली एक्सराइट कर रहा है और उसमें पुरूट और विजी टैपल्स को गरज ज्यादा खा रहा है तो इसे बंदे में जरासिन लगने के साथ सिस्क्तम होते है तो इसलिए मेरा जो है लोगों से जुजर्श है इस्पैशली जानवर जो होते हैं वो दिहात में होते हैं गाउं में होते हैं तो उनसे सरा सपरेज परेज दिया जाए और इसे अलावा जो नीक टाड़क्ट है जो बोस्त वाली चीज़ है सबसी ज्यादा खाई जाए जाए है और वेस्टिती जिनलिटी सब्चाँ खाने से सथ ज्यादा उची होती है बोस्त खाना चाहिए आज के प्रोग्यम का आखरी सवाल है क्या कोरोना वाइरस से मोट वाके हो सकती है जिसके इम्निटी ना हो बिल्कुल कम है、 Immunity कम है, Immun Compromise है. इसने कहा है, फिस्में करवा देता है, तर आख्पी का देद्च हो सकता है, यह पांसिपिल्स है. लेकिन ओवराल, क्रोना वायर 뭐가 है, जो है, देद्च रेशो कम है, सर बहुत बहुत शुक्रिया आपने अपना कीमती वक्त दिया और ऐसे समझाया कि आदा घंटा कैसे गुजर गया पता ही नहीं चला सर मुझसे बेजार हो जाएंगे आप सर बिलकुल मैं तमाम लोगों से यह कहना चाहूंगा कि अगर कोई ऐसी ऐसा मसला यहां ऐसा है तो जल्दी डॉक्टर से रुजू भी करें और सबसे पहले आप डॉक्टर मुहमद असलम रिंद साब के पास जाएं और अल्ला उनके हाथ में शिफा अता करे ताकि हम सब सहतियाब हो जाएं सर बहुत बहुत शुक्री आपने अपना कीमती वक्त दिया और सर आखरी कोई मैसेज देना चाहेंगे जल्दी जल्दी कुछ ही सेकन्स में जटके लड़ना हैं और यह पास की सब्सक्रापीर करने हैं जटके लड़ना है पल्कुल है यह इन चीज़ यह है का हमें इसका लिए नहीं करेंगे दूसरों लिए भी करेंगे ठीक है तो बस ये लेते हैं के भाई अपने गरूमे रहें और इस्टेट होम एंड इस्टेट पैट और ज्यादर बाहर खुजूर में नहीं निकलें जाहर है कोई चीज आप लेने जाते हैं वो बहुत इंपार्डन काम है तो आप निकलें ठीक है जैसे मैं हूँ कोईटेशन पीरत आजाता है मैं घर से निकलता हूँ बिल्कुल मुझे पैशन देखना है जाहर है किसको दिखाएगा तो हमने निकलना पर जाहर है लेकिन हम एजजादी टदादीर लेते हैं अपने क्लिनक पे बहुत सोचल डिटन्टिंग करते हैं इसके मैंड êtes किनिटारिज इसके में मुझे मास्क बाहर से हुग Посच के मुझे लेते हैं तारे प्रोटेटिजम तेशन मैयर्स लेते है हैं और बजूलने गर पे नहीं निकलना है और अपने घर मेराना है जब तक कि गुवर्मेंट भाई लाग डाउं करें उस साफ से पिरा में गुवर्मेंट को पालोग करना चाहिए क्योंकि वो जो लोग हैं गुवर्मेंट के जो लोग हैं हमारे लिए कर रहे हैं बिल्कुल बिल्कुल लिए इतने पर्स ले रहा हैं बेलकुल इग्जैटली सर इंशेयललह, जिन्देगी रहे तो जल्दी मुलाकात होगी, दौाओं में याद रखेगा, हम भी आपको बहुत सारी दौाओं में याद रखेगा, बहुत सुकरिया, थेंग्यू एरी मिश्ट, जी जिनाब हमारे साथ मौझू थें, डॉक्टर मु जाकत यूनिवस्टी आफ मेडिकल एंड हेल्थ सेंस जाम्चोरों से जो के MBBS FCPS and MRCPU के और जनाब ये पर गया मार्टन डाउ के ताउन से पेश किया जा रहा था मार्टन डाउ पाकिस्तान की छटी बड़ी दवासाज कमपनी है जो के दाईयों से कारपुरिट समाजी जे किरदारिया निभाने में आहम किरदार अदा कर रही है कमपनी के तरजीहात में तीन बुन्यादी जीज़े हैं तालीम, सहत, माहोलियात, कोविड-19 अक्डामाद मार्टन डाउ के मुलाजमीन उसका कीमती अससा है मार्टन डाउ हर काम उनकी हिफाज़त और खुशहाली को म मुसलसल सप्लाई की जरूरत है मार्टन डाउ ने मनरजील अग्दमाद करोना के हवाले से किये हैं असमतालों में पी-पी-ई-कीड्स की तक्सी मार्टन डाउ के फैस्बुक पेज़ पर आगाही प्रोग्याम्स करोना के मुज़ू पर वेप इजलाज और मैं भी इस ही महरबानी उन से रुक जाएं अपने घर तक मैदूद रहें अपना नहीं तो अपनी फैमली का अपने बच्चों का अपने माबाब का अपने घरवालों का ख्याल रखें बड़ाय महरबानी और हर जुकाम खासी जो है वो कोरोना वाइरस नहीं है बट सबसे पहले अगर अपने रूम तक मैदूद रहें जब तक आपको ये मर्ज यानी के जुकाम बखार या खासी खत्म नहीं हो जाती तो जनाब ये प्रग्याम मार्टन डाउ के ताउन से पेश किया जा रहा था एफम हन्रिट पाकिस्तान के लाइव स्टूडियो से और मैं भी आप लोग उस से चाहूंगा एजाज़त जिन्दगी में हर्बान रही सांसो की डोर चलती रही तो फिर आप लोग उसे मुलाकात होगी तब तक के लिए नाव टेक कियर बाबाए अल्ला हाफिस गाड ब्लेस यो कराची, लहूर, इसलामबन, हैराबबन, रहीम यारकान, मलताग, अबताबबन, गुड़त, जेलाग, अक्रॉस पकिस्तान, इस एस फ्म100, 100, 100, 100, 100